हेलो दोस्तो में नाव में शुजव नोन टेख्टेंकल कर सब्सक्राइब को सवय दोस्तो आज मैं ऐसे दोबगलॉरिय के बारे में बताएंगे दोस्तो यह क्या है वो आप पहले जान लूं दोस्तो गोगल पे एक ऐसा एप्रिकरेंज है जिसके मदद करते हैं मैं आज आप लोगों को पुरा पोसेस बताऊंगा तो आप इस वीडियो पर बने रहे हैं और उससे पहले अगर आप में चैनल पर नहीं है तो निचे लाल बैंग को प्रेस करके साथी में बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि हमारा अगला वीडियो आने पोड़ आपको यहां पर आपने नमबर डालने के लिए कहा जाएगा तो आप यहां पर आपने नमबर डाल दीजिए तो मैं यहां पर आपने नमबर डाल दूंगा तो आप यहां पर आपने नमबर डाल दीजिए उसके बात दोस्तों सिंपल यहां पर नेक्स्ट कर दीजिए उसके तो आप अपने screen log पर जो password डाल के राका है वो यहाँ पर use कर सकते हैं और नीचे आप use google pin भी डाल सकते हैं तो मैं यहाँ यहाँ पर use your screen log करके continue कर दूँगा और आपको यहाँ पर अपना password एक बाद डाल देना है उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा जो account है वो create हो गया है तो आप इसी तरह अपने account को create कर लेजिए और यहाँ पर सबको allow कर दीजिए ठीक है दोस्तों आपके google पर account create करना अभी successfully हो चुका है दोस्तों google पर use करने के लिए आपके पास तीन चीजों का होना बहुत ही जलूरी है सबसे पहले आपका एक bank account होना चाहिए और आपके mobile नमबर उस bank account के साथ link होना चाहिए और आपके पास debit card या फिर ATM card होना चाहिए तब ही आप google pay account को use कर सकते है तो दोस्तों सबसे पहले आपको google pay के साथ अपना bank account link कर लेना चाहिए ताकि आप कहीं पर भी पैसा transfer कर सके तो इसके लिए आपके option मिलेगा add bank account तो आपको यहाँ पर simply tick कर देना है तो यहाँ पर आपको वह bank choose करना है जहाँ पर आपको account है तो मेरा Canada bank account है तो मैं Canada bank को choose कर लूँगा दोस्तों bank choose करने के बाद आपको यहाँ पर allow कर देना है उसके बाद आप देख सकते हैं मेरा यह जो number है वह मेरा bank account के साथ लिंक है वह यहाँ पर सो हो रही है उसके बाद दोस्तों आपको simply यहाँ पर okay कर देना है अभी आपके नमबर से एक SMS जाएगा आपके बैंक में तो इसके लिए आपके मोबाइल पर SMS पेक होना जरूरी है या फिर एक रूपिया होना जरूरी है तब ही SMS आपके बैंक में जाप आएगा दोस्तों आपके मेरा एकाउन आ गया लास्ट ठेन नमबर को यहांपे डाल दूंगा ठीक है और आपको यहाँ पर ATM काटका valid डाल देना नहीं तो में यहाँ पर अपना ATM काटका जो valid date यह पर दूंगा उसके बात दोस्तों simply आपको स्टीर किनीसान पे click कर देना है तो जैसे यहाँप click करते है आपको यहां पर UPI PIN डालना है दोस्तों यह UPI PIN क्या है वो आप पहले जान लो दोस्तों ATM से पैसा निकलने के लिए आपको जो पासवाट डालना पड़ता है ठीक उसी तरह Google पेसे पैसा ट्रांस्पर करने से पहले आपको इस UPI PIN को डालना होगा और आपको UPI PIN को याद रखना ज दलने का तो आप कोई भी कोट को यहां पर डाल सकते हैं पर दोस्तों आप जो भी UPI PIN डालते हैं आपको उसे याद लखना होगा तो आप यह पर अपने UPI कोट को डाल के ओके कर दीजिए उसके बाद दोस्तों आपका जो Google पे अकाउंट है वो सक्सेस्फुली हो जाएगा अभी आप यहां से किसी को भी कभी भी पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं बहुत थी आसने से बस एक जटके में तो दोस्तों Google पे का अकाउंट कैसे क्रेयर करते हैं और उसके साथ अपना बैंक अकाउंट को लिंक कैसे करता है वो तो आपने से क्लिए अब इससे कैसे यूज करत आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा तो आप याप एक किसी का भी नंबर डाल के रिचाज कर सकते हैं बहुत ही आसाने से और आगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर बहुत सारे बील पे करने का औप्शन मिल जाते हैं जैसे कि आप जेख सकते हैं एलेक्टरिसिटी, मोबाइल, DTS, TV, लैन, लैन, बहुत सारे ऐसा ओप्शन मिल जाता है, जहां से आप अपने घर बाटे, बील पे कर सकते हैं, बहुत ही आसाने से, दोस्तों इसी तरह आपको यह आप और एक ओप्शन मिल जाता है, जहां से आप कभी भी किसी भी बैंक में प और नीचे लाल बैंक को प्रेज करके साथी में बेल आइकम को दबा लीजिए, ताकि हमारे अगला वीडियो आने पर आप सबसे पहले देख सके, तो चलिए दोस्तों आज के लिए बाई, मिलते हैं अगला वीडियो पर